इस लैब में हम जो सरक्ट अनलिसस की लैब है उसमें जो बेसिक कंपोनेंट्स है और बेसिक इंस्ट्रुमेंट्स है या बेसिक एकुपेंट्स है उनको डिसक्ष करेंगे वन बाइवन स्टर्टिंग दीडिट्यट्र ट्रिनिंग सिस्टम है कि जिसमें आप जतने भी सरके अनलिसस की इक्सपरीमेंट्स हैं उनको अपर परफॉर्म कर वाए सकते हैं। analysis की जितने भी हमारे experiments हैं उन तमाम experiments में हमने इस digital trainer को यूज करना है digital trainer को यहां से start करते हैं कि तो यह हमारे पास इसका on off button है power यहां पर अगर आप देख सकते हो यहां पर लिखा होगा DC power supply तो इस trainer का यह section जो हमें DC power supply जो है वो provide कर रहा है इसमें दो किसम की power supplies है अगर आपको यहां पर नज़रा रहा है यहां पर एक fix value plus 5 और ground और minus 5 यापको plus 5 fold DC और minus 5 fold DC provide किया जा रहा है इन pins को इस्तिमार करके हम plus 5 fold DC और minus 5 fold DC जो है वो ले सकते हैं बिल्कुल इसी तरह से यहां पर अगर आपको नज़रा आ रहा है तो 0 to plus 15 और 0 to minus 15 तो इसका मतलब है कि इस section में हम 0 से लेकर plus 15 तक या 0 से लेकर minus 15 तक voltage जो है वो हासर कर सकते हैं पर यह जो button है यह हमारे पास 0 से लेकर plus 15 तक variation चो कर रहा है और यहां पर 0 से लेकर माइनस 15 तो यह हमारे पास fixed DC voltage है प्लस 5 वोल्ड का और यह हमारे पास variable DC voltage है 0 से लेकर 15 वोल्ड तक यह 0 से लेकर माइनस 15 वोल्ड तक पिर इसके बाद यह वाला section जो है this is known as a potential meter potential meter is actually the other name of a variable resistance so you can see that यहां पर लिखा होगा 100 kilo ohms तो 0 से लेकर 10 तक यहां पर scale बना हुआ है इसका मतलब है कि यहां से आप वो variable रिजिस्टन जो है 100 kilo ohms तक ले सکते हैं इस button को इस्तिमार करके हम 100 kilo ohms तक की रिजिस्टन को set कर सकते हैं जबके इस button के जरीये से हम maximum 1 kilo ohms तक की रिजिस्टन को vary कर सकते हैं जिरो से लेकर 1 किलो ओम तक और जिरो से लेकर 100 किलो ओम सकेर्ट इसको वैरिक किया जा सकता है बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर यह हमारे पास 3rd component है यह जो 3rd section है इस trainer में इसकी उपर लिखा होगा function generator function generator का मतलब यह है कि इसको हम audio function generator भी कह सकते हैं इसको हम AC power supply भी कह सकते हैं जिससे नमारे पास DC power supply था बिल्कुल यह उसी तरह से AC power supply है इस AC power supply में यहाँ से आप selection करते हो कि आपके पास signal triangular way form में हो या sinusoidal way form में हो या even square way form में हो यहाँ पर इस knob के जरिए से या इस button के जरिए से हम amplitude set कर सकते हैं जो कि 0 से लेकर 10 पास Ground Pin है जो से हम Ground की connection लेते हैं यहां पर अगर आप नज़र आ रहा है इस आउडर toggle switches जिसके उपर लिखा हुआ है data switches data switches का मतलब यह हुआ कि यहां से हम binary one out zero जो है वो generate कर सकते हैं यह हमारे पास जो switches है toggle switches switches है यह सिर्फ दो ही इसके states है या तो यह आपको one provide करता है या जिरो provide करता है तो हमारे circuit analysis में हो सकता है कि हम इसको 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 इस्तिमाल ना करें लेकिन डीरली वगारा courses या जो microprocessor वगारा की courses है माइक्रो कंट्रोलर की courses हैं वहाँ पर आप इसको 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 सकते हैं फिर इस trainer में हमारे पास यह pulse switches है दीजा नॉर्मली पुश बटन्स पुश बटन्स का मतलब क्या होगा कि आप यहां से manually pulses वगारा जो है वो generate कर सकते हैं इस वजा से इसको नाम दिया गिया है pulses switches यहां से आप pulse generate करवा सकते हैं अपनी मर्जी के मताबिक फार अगर आपको एक minute के अंदर 10 दफा या 10 pulses चाहिए तो आप इसको 10 दफा प्रेस करके मर्जी के मताबिक pulses जो है वो generate करवा सकते हैं अच्छा यह जो section है यहां पर लिखा हुआ speaker तो यहां पर आप अपनी tone वगरा या कोई भी बीप वगरा जो है वो सुन सकते हैं उसके लिए सिमार कर सकते हैं इस section is representing the adapters यह हमारे पास adapters की जो हैं वो connection शो कर रहा है this is known as a BCD display यह वाले section जो है यह BCD display है BCD stands for binary coded decimal यह आपको decimal numbers in terms of binary जो है वो शो करता है जिसको हम digital में इस्टेमाल करेंगे यहां पर LED data display है यह आपको नजर आ रहा है यहां पर 0 से लेकर 7 तक और 8 से लेकर 15 तक यानी total 16 हमारे पास LED लगी हुई है जिसमें अगर इस वक अगर यह off है तो इसका मतब है कि यहां पर low को represent किया जाते है और जब यह green होती है on हो जाती है तो इसका मतब है यह high को represent करती है तो आप अपनी output को binary inputs वगरा को binary outputs वगरा को चेक करने के लिए इन allergies को जो है वो इस्तेमाल करते हैं तैंक यू वर्य मच्छ चेशना शगाए यह लिए रज्धने मच्छ